जो पप्पू शब्द दिया था वो बिल्कुल सही।
बीजेपी को मौका मिलना चाहिए बस, आप लोगों को पुतला फूकने निकल गए आप लोग। बीजेपी की ऐसे करने से क्या जाट वोट बैंक आपके साथ आ पाएगा?
पार्लियामेंट का वो मेंबर है और ऐसी छोटी छोटी हरकतें कर रहे हैं, तो ये बहुत ही शर्मनाक बात है। नकल उतार रहे थे, ये कितनी अशोभनीय।
नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त विनोद शर्मा और आपने आजकल सुर्खियों में उपराष्ट्रपति Jagdeep dhankhar की जो मिमिक्री वाली वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल है और हरियाणा राजस्थान में इसको लेकर, हालांकि पूरे देश में, लेकिन बीजेपी कार्यकर्ताओं ने हरियाणा और राजस्थान में इसको को काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में ला रखा है। कहीं पे विरोध प्रदर्शन होता है, कहीं पे पुतले फूके जाते हैं rahul gandhi के खास करके। हालांकि जो मिमिक्री कर रहे थे वो टीएमसी के सांसद थे। तो फिलहाल आज मेरे साथ एक पारिवारिक तौर पर बात करूं तो उपराष्ट्रपति तो हैं वो, उनका परिवार भी है और उनकी भांजी मेरे साथ बैठी हैं भिवानी से, rajbala sheoran। कई बार इनका पूर्व में टिकटार्थियों में भी नाम आया, विधायक की दौड़ तक रही है, इनको टिकट हालांकि मिल नहीं पाई थी। और बीजेपी की कार्यकर्ता ऐसी हैं कि अब एक रैली होने जा रही है, उसके लिए मैं आया तो ये भीड़ जोड़ रही थी, महिलाओं को इकट्ठा कर रही थी मुख्यमंत्री साहब की रैली के लिए। तो फिलहाल इनसे पूछूंगा कि उपराष्ट्रपति की भांजी हैं, बीजेपी की कार्यकर्ता हैं, खुद एडवोकेट भी हैं, तो किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि कल मैंने इनकी फोटोज देखी, ये भी पुतला दहन जो हुआ उसमें शामिल थी आप दादरी में। क्या कहेंगे उपराष्ट्रपति पर ये जो माहौल है फिलहाल बीजेपी जो बना रही है, इसको आप किस तरीके से देखते हैं?
विनोद जी आपका नमस्कार। और आप इस मामले में आए कल, जैसे ही दो दिन पहले ये बातें हमने एक आपके टीवी के माध्यम से, आप बंधुओं के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से पता चला और कि कुछ सांसद वीडियो बना रहे हैं या उनकी एक्टिंग या नकल उतारना जो हम कह रहे हैं वो नकल उतार रहे थे। ये कितनी अशोभनीय बातें हैं। और सबसे बड़ी बात तो मैं ये मानती हूँ, और मैं नहीं मानती, जो भी देखता है, चलो लोग कुछ कहते नहीं हैं, लेकिन जो भी वीडियो को देखता है कि राहुल जी ऐसी छोटी हरकत कर रहे हैं और वो वीडियो बना रहे हैं उनकी। सांसद हैं, चाहे वो राज्यसभा के मेंबर हैं, चाहे वो एमपीज हैं, सभी उस जो बंदा टीएमसी से हमारे सांसद हैं और अपने आप को पार्लियामेंट के मेंबर कहते हैं कि भाई हम पब्लिक की कानून बनाने का एक जो संविधान जहाँ लागू होता है, जहाँ कानून बनते हैं, उस पार्लियामेंट का वो मेंबर है और ऐसी छोटी छोटी हरकतें कर रहे हैं, तो ये बहुत ही शर्मनाक बातें हैं। तो वो उनकी नकल उतार रहे हैं। और राहुल जी एक आपने भी देखी होगी कि फ़ोन हाथ में लेके और वीडियो बना रहे हैं और उनको उकसा रहे हैं कि आप कुछ और बोलिए और बातें बताइए। तो मैं कहती हूँ कि ये राहुल जी के साथ भी हमारे देशवासी, इंडिया प्रदेश के जो भी हैं, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, वो कहते हैं बहुत शर्मनाक बातें हैं, बहुत निंदनीय बातें हैं।
और जो एक इनको जो पप्पू शब्द दिया था वो बिल्कुल सही दिया था। और इन्हीं के जो पहले कांग्रेस में थे नवजोत सिद्धू, उन्होंने इनका सबसे पहले पप्पू नाम निकाला था, वो उन्होंने बिल्कुल साबित कर दिया कि मैं वास्तव में ही पप्पू हूँ। वो कैसे साबित किया, ये तो एक ना समझ बच्चा भी नहीं करता कि तुम किसकी नकल हो। वो आज जो उपराष्ट्रपति Jagdeep dhankhar जी जिस पद पे बिठाए गए हैं वो कोई एक पार्टी के वो नहीं है कि वो बीजेपी पार्टी के, वो बहुत ही संवैधानिक पद है और वो सभी के साथ लेके चलने वाले हैं। जो वहाँ पे हर पार्टी के सांसद राज्यसभा के लोग बैठते हैं, वो सभी की बातें सुनते हैं, सही गलत का निर्णय लेते हैं, सही गलत का भेदभाव बताते हैं कि क्या बोलना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो बहुत ही एक माननीय पद पे बिठाए गए हैं। अगर ऐसे लोगों का एक एमपी मजाक उड़ा रहा है तो इससे तो मैं कहती हूँ निंदनीय कोई शब्द हो ही नहीं सकता। तो पप्पू अपने आप में ही साबित होगा कि मैं वास्तव में पप्पू हूँ। ऐसी छोटी छोटी हरकतें करना, अब ये उनकी वीडियो बनाई, एक बार जब हमारी संसद चल रही थी तो खड़े हुए कुछ लोग सोचे पता नहीं कहाँ जा रहे हैं, जाके मोदी जी के गले मिलना, ऐसी ऐसी हरकतें।
हम्म, जी जी।
अभी थोड़े टाइम पहले बहुत चर्चा में रहे कि किसी महिला के प्रति एक बहुत ही तरीके गलत तरीके से पेश आना, तो ये कहाँ के एक वो कहते हैं मैं देश को संभालूंगा, कहाँ से वो देश को संभालेंगे। उनकी ऐसी छोटी हरकतें एक मैं कहती हूँ ना समझ बच्चा भी नहीं कर सकता जो हरकतें हैं। हमारे राहुल जी जो अध्यक्ष की दौड़ में थे, वो कहते मैं देश का प्रधानमंत्री बनूंगा, मैं इतनी पद यात्रा करी है, मैंने कांग्रेस को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। अरे राहुल जी आपने तो कहाँ से कहाँ कांग्रेस को नीचे पहुँचा दिया, ऐसी उनकी हरकतों ने पहुँचा दिया। तो बहुत ही अशोभनीय बातें हैं और पूरा देश उनकी किरकिरी, उनकी नहीं हुई, Jagdeep dhankhar जी की कोई किरकिरी नहीं हुई है, ये किरकिरी राहुल जी की और टीएमसी की हुई है कि उनके सांसद कैसी अच्छी हरकतें करते हैं, राहुल जी कैसे मीडिया बना रहे हैं। और मैं तो कहती हूँ हमारे हरियाणा में कि जो राज्यसभा के सांसद हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के बेटे, जो पहले हमारे सीएम रहे हैं दस साल लगातार, उनके बेटे जो राज्यसभा से चुन के भेजे गए हैं दीपेंद्र हुड्डा जी, वो वहाँ पे खड़े तालियां बजा रहे, हंस रहे हैं, वो बच्चों जैसी हरकतें कर रहे हैं। कहाँ ये देश की सेवा करेंगे, कहाँ देश को आगे लेके जाएंगे? ये तो जो एक गली में छोटे छोटे बच्चे खेल रहे हैं उनसे भी बदतर बातें कर रहे हैं। तो बहुत ही गलत बात है, आज पूरे देश में इनकी किरकिरी हो रही है।
एक तो ये तो आपके भाव बीजेपी के कार्यकर्ता के तौर पर थे हालांकि, लेकिन परिवार के सदस्य के तौर पे परिवार में कैसी बातें, जैसे आपका व्हाट्सएप ग्रुप है और सारे लोग बात करते हैं आपस में, सारे रिलेटिव जुड़े हैं आपकी, मामी जी से भी आपकी बातें होती हैं, तो फिर किस तरीके से उनमें कैसी बातें चल रही हैं कि सांसद इस तरीके से मजाक बना रहे हैं, इस तरीके से मिमिक्री कर रहे हैं, परिवार भी कुछ सोच रहा है इस एंगल से?
बातें होती रहती। जी जी जी। देखो, वो एक आपने अभी मुझसे पूछा उस सवाल पे मैं आपको एक शुरू से बात बता रही हूँ। Jagdeep dhankhar जी जो बहुत ही एक बचपन से ही उनका नेचर जो रहा है उपराष्ट्रपति जी का, बहुत ही सरल स्वभाव के वो हैं। और जब उनका गुस्सा आता है तो गुस्सा भी उनका इतना आता है कि बस पूछो मत। लेकिन उनका थोड़े टाइम पहले कहा था कि ये नमस्ते ऐसे करते हैं, अरे आगे आदत ही उनकी ऐसी है। वो छोटे से छोटे बच्चे के साथ भी परिवार में बड़े मिलन अनुसार हैं, बच्चों को भी अपने गोदी में ले लिया इतने ऊंचे पद पे होते हुए बच्चों के साथ मिलना जुलना, तो ये तो उनकी दिनचर्या में ही शामिल है, उनकी अपनी उसमें शामिल है कि सबसे मिलके चलना, झुक के चलना। रही बात इससे थोड़े टाइम पहले तो वो बात चली कि भैया प्रधानमंत्री जी के सामने ऐसे हाथ जोड़ के चलते हैं, तो उन्होंने शायद इस बात को गौर से नहीं देखा। प्रधानमंत्री जी ने पहले हाथ जोड़े जब वो गाड़ी से उतर रहे थे, प्रधानमंत्री जी के साथ खड़े थे कोई सांसद, वो उनसे नमस्ते कर रहे थे, प्रधानमंत्री जी ने उनके कान में कुछ बातें की, वो बातें कर रहे, लेकिन लोगों को तो चाहिए। हमारे परिवार पे हमें इस प्रकार का किसी प्रकार का कोई दुख नहीं हुआ। हमें लोगों की छोटी सोच, छोटी हरकत पे हंसी आ रही है कि कैसे कैसे लोग हैं ये, उनकी ऊंचाइयों से देख के नाराज हो रहे हैं। ये उनकी छोटी मानसिकता दर्शाती है कि वो कुछ कर नहीं पा रहे, वो हड़बड़ाहट में कुछ तो करें ऐसा कि वो पब्लिक को या उनको किसी प्रकार से अपने जो कार्य कर रहे हैं उनसे उनको दूर करें। लेकिन Jagdeep dhankhar जी ना तो कब पहले गवर्नर थे, ममता बनर्जी से वहाँ दबे, वहाँ पर भी उन्होंने उनका खुल कर विरोध किया, महिलाओं के लिए वहाँ बहुत जमकर कार्य किए, तब उनको सही कार्य करने हेतु तो उनको प्रधान ये उपराष्ट्रपति जी बनाया। कि उपराष्ट्रपति उस बंदे को बनाया जाता है जो सबको साथ लेके चलने वाला और सही संविधान को लागू करने वाला, सही काम करने वाले को बनाया जाता है। वो एक बहुत ही छोटे परिवार से, किसान के परिवार से पैदा हुए और एक आज जिस पद पे बैठे हुए हैं वो उनकी काबिलियत के अनुसार बैठे हैं। अब हमने ये दो तीन दिन पहले ये वीडियो देखी तो बड़ा दुख हुआ कि फिर से इन्होंने अपनी छोट मानसिकता के अनुसार इन्होंने फिर वही बात की। तो हमें दुख नहीं, हमें तो ये है कि इनको ऐसे चाहिए कुछ भी करे, कुछ भी, ये तो कुछ भी नहीं है। ये अगर और भी इससे ज़्यादा भी हरकत करें तो भी वो अपने जो निश्चय है, दृढ़ निश्चय से जिससे काम करें उससे वो बिल्कुल भी नहीं डगमगाएंगे। ये चाहे कितनी छोटी हरकतें कर लें, वो जो उन्हें निर्णय लेना है, जो अपने जाट समुदाय छब्बीस छत्तीस बिरादरी के लिए, कमेरे वर्ग के लिए जो फैसले उनको करने हैं वो उनके हित के लिए करेंगे। चाहे ये चाहे कांग्रेसी कह लो, चाहे विपक्ष की जितनी भी पार्टियां हैं, उनका ध्यान भटका रहे हैं, लेकिन वो अपने मार्ग से बिल्कुल भी नहीं भटकेंगे।
लेकिन जिस तरीके से अब आपने जो बात की, आपके मुंह से किसान शब्द आया, जाट शब्द आया, मतलब बीजेपी मौका भुनाने में सबसे ऊपर है कि जिस तरीके से जाट जोड़ दिया कि जाटों का विरोध हो रहा है, ये तो जाटों का अपमान कर दिया, और बहुत सारी सोशल मीडिया पर बातें चल रही हैं कि बीजेपी अब जाट वोट बैंक को लुभाने के लिए, अपने साथ जोड़ने के लिए प्रयास कर रही है। हालांकि हरियाणा में तो आरोप लगते रहे कि छत्तीस एक, जो पैंतीस एक का नारा दिया गया, नॉन जाट की राजनीति बीजेपी पर आरोप लगते रहे। अब जाटों को साथ जोड़ने की बात है, मतलब बीजेपी को मौका मिलना चाहिए बस। आप लोगों को पुतला फूकने निकल गए आप लोग। बीजेपी की ऐसे करने से क्या जाट वोट बैंक आपके साथ आ पाएगा?
देखो, बात अभी आपने कहा जाट और वो, मैंने ये कहा कि बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो 36 बिरादरी को साथ लेके चलती है, वो कोई ना जाट या ना। अब आप ये देखिए, एक सबसे पहले तो मैं उपराष्ट्रपति जी के लिए ही बताती हूँ, आज तक हमारा इतिहास उठा के देखिए, जब से हमारा संविधान लागू है, जब से हम वो हुए हैं, कभी भी जाट उपराष्ट्रपति नहीं बनाए। आप ये मान के चलिए, उन्होंने जाट को और उस किसान के बेटे को उपराष्ट्रपति बनाया, वहाँ पे बिठाया। अब आपने ये तीन स्टेट में जो रिजल्ट्स आए हैं वो भी आपने देखे होंगे। किसी ने भी नहीं सोचा होगा कि राजस्थान में ऐसे आदमी को सीएम बनाएंगे। पता नहीं कितने लोग वहाँ बैठे थे, मेरा नाम आएगा, मेरा नाम आएगा, लेकिन नाम आया जो सबसे पीछे लाइन में बैठे हुए थे। तो बीजेपी और हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं वो ओबीसी से हैं, तो ये तो और आपने एमपी में भी देखा, बीजेपी एक ऐसी है किसको कहाँ से कहाँ बिठा दे, छोटे से छोटे से कार्यकर्ता को कहाँ से कहाँ बिठा दें। तो ये हमारे देश के प्रधानमंत्री और बीजेपी का नेचर रहा है और किसी का नहीं। कांग्रेस जो आज ये विपक्षी जो मुद्दा बना रही है वो इसीलिए बना रही है कि इन बीजेपी को कैसे रोका जाए, कैसे रोकें कि ये आगे ना बढ़े। उनका ये है कि तीसरी बार भी देश में बीजेपी की सरकार आएगी, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। चाहे विपक्ष की कितनी भी पार्टियां, चाहे जाट, नॉन जाट, अदर कास्ट के बारे में कितना नारा लगा ले, कहते हैं जाट वोट नहीं देते। कौन कहता है जाट वोट नहीं दे रहा? बीजेपी के साथ हैं जाट। ये देखो कितने जाट हैं हमारे। चौधरी हरियाणा में देख लो, चौधरी वीरेंद्र सिंह जी हैं जो सर छोटू राम जी के नाती हैं, वो बीजेपी से जुड़े हुए हैं। और हमारे ओम प्रकाश धनखड़ जी हैं जो उन्हीं के गोत्र से हैं, धनखड़, वो भी हमारे बीजेपी के हैं, जो हमारे अध्यक्ष थे। अब उनको संगठन में उनकी ज़रूरत थी तो राष्ट्रीय सचिव बना दिया गया उनको, पर उनकी भाई बहुत बड़ी सोच थी, इसलिए उनको अध्यक्ष हरियाणा में जितनी सेवाएं उनसे लेनी थी वो ले ली। बहुत बड़ा संगठन मजबूत करके अब उनकी सेवाएं अन्य प्रदेश में ली जाएंगी, इसलिए उनको राष्ट्रीय सचिव बना दिया।
हमारे धर्मवीर जी हैं जो कितनी बार एमपी रह लिए, वो हमारे बीजेपी में हैं। हमारे कितने आपको जाट नेता गिनाऊं। अब हमारे जयप्रकाश दलाल जी हैं जो कृषि मंत्री, आप देश में हरियाणा का नाम चल रहा है कि कृषि जो कृषि के कार्य हो रहे हैं वो हरियाणा से आप सीखिए। तो कितने जाट हैं जो बीजेपी में, ये तो जाट और नॉन नॉन जाट का नारा कोई और नहीं लगा रहा है। कुछ तत्व ऐसे हैं, चाहे वो कांग्रेस के लगा लो, चाहे वो विपक्षी पार्टियों के लगा लो, आके इनका धान भटका दो। जाट थोड़े बेचारे भोले भाले हों से जाने इन्हें बुला लो और ये बीजेपी का साथ नहीं दे। जा बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो छत्तीस बिरादरी को साथ लेके चलती है।
जी जी,
हाँ, तो इसमें कोई वो नहीं है।
चलिए, तो फिलहाल भाई जिस तरीके से rajbala sheoran आज ओज के साथ, तेज के साथ बीजेपी की जीतने का दावा कर रही है, जाटों के समर्थन का दावा कर रही है, और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की बात करें, उनके परिवार को लेकर के खास हमने एक परिवार की मेंबर रही हैं, मेंबर हैं ये, तो उस तौर पे भी हमने इनसे बात की, बीजेपी की कार्यकर्ता भी हैं, उस तौर पे भी हमने इनसे बात की।
हाँ जी,
तो फिलहाल इनका भाव क्या था, क्योंकि भिवानी में जब हम उपराष्ट्रपति की बात आती है तो इनके पास चले आते हैं, क्योंकि उनके परिवार से जुड़ी हैं और इनकी डायरेक्ट उनके साथ ये बचपन में रही हैं, उनके साथ कुछ फुटेज मैंने आपको साथ में दिखाई है उनकी, इनकी जो मामी जी हैं यानी कि उपराष्ट्रपति साहब की जो धर्मपत्नी है उनकी फुटेज इनके साथ कई वो है। और फिलहाल इनका जुड़ाव वैसा है और बीजेपी के साथ जुड़ाव, तो इनको लगता है कि मोदी जी दोबारा सरकार बना पा रहे हैं, बनाते नजर आ रहे हैं इनको, और दूसरे जो हैं वो घिरते नजर आ रहे हैं, इनको लग रहा है कि सब कमज़ोर पड़ रहे हैं। और नॉन जाट की बात बीजेपी नहीं करती, इनको लगता है कि दूसरे तत्व हैं वो करते हैं। फिलहाल आपका क्या कहना है कि आने वाले वक्त में जिस तरह का माहौल चल रहा है उससे बीजेपी को फायदा दिख रहा है, कांग्रेस मजबूत होती नजर आ रही है? इस वीडियो को शेयर करते हुए कमेंट में लिखें। तब तक के लिए धन्यवाद। राम राम, जय हिंद।